आपको पता है जब बहुत लोग बहुत पाप करने लग गए इतनी अच्छी दुनिया में, तो सारे भगवानों ने मिलकर एक गॉड को असाइन करा कि आप पापों के देवता हो और जो भी पाप करेगा आप उसको पनिश करोगे। तो उन्होंने अपनी ड्यूटी इतनी सीरियसली ली, ऑफ कोर्स सब लेते ही हैं, लेकिन उन्होंने एक्स्ट्रा सीरियसली ली, इतनी सीरियसली ली कि लोग तो भाई परेशान ही हो गए। वो छोटे छोटे पापों पर उनको इतना पनिश करने लग गए कि लोगों को तो अनजाने में ही उनसे पाप हो जाते थे और उन्हें पता भी नहीं होता था कि पाप देवता उन्हें पाप दे you know punish करने के लिए आ गए हैं। तो सारे लोग बहुत परेशान हो गए। वो सारे भगवान जी के पास गए और उन्होंने बोला कि ये पाप देवता तो हमेशा ही हमें पनिश करते रहते हैं, क्या आप ऐसा कुछ कर सकते हो कि हमारे को कोई पाप देवता हो ही ना और आ, हम हम प्लीज़ कुछ तो कर पाए। तो सारे भगवानों ने कहा नहीं नहीं, पाप देवता तो हैं, पर हम महीने में ना एक दिन बना देते हैं जिसका नाम है Ekadasi. तो उस दिन पाप देवता जाके सारे अनाज के अंदर छुप जाएंगे और आप सब अच्छे अच्छे काम करना और आपको पनिशमेंट जो भी आपको आपको लगता है आपने गड़बड़ करी है उसके लिए सॉरी बोल देना और फिर आपको वो पनिशमेंट नहीं मिलेगा उस पाप के लिए। तो सब लोग इतने खुश हो जाते हैं और इसलिए Ekadasi का दिन मनाते हैं। और आपको पता है इसका साइंटिफिक रीज़न क्या है कि moon उस दिन बहुत क्लोज होता है और आपको पता है कि moon सारे वाटर, ओशन के वाटर को जन you know tides लेकर आता है, तो वो इतना पास होता है कि उसकी वजह से पानी जो है वो उथल पुथल मचाता है moon के इतना पास होने से। और इसीलिए बोलते हैं कि उस दिन राइस नहीं खाना, क्योंकि जो राइस है उसमें बहुत सारा पानी होता है। तो अगर हम लोग उस दिन राइस खाते हैं तो हमारे टमी में भी गोल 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 होता रहेगा because of that whole season, you know the chakra of the moon and the water tides. So so imagine उस ज़माने में भी जो चीज़ें हमें बताई गई और हमसे कराई गई उसमें भी साइंस था। तो अगर हम उसको थोड़ा बहुत फॉलो कर ले तो it's nothing कि हम पुराने लोग हो गए, but it is helpful and useful. Hope you like the story. Thank you.